गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे Hindi subject, open page number sixty five. सभी आज की डेट और डे लिखेंगे ऊपर। आज का हमारा पाठ है पाठ आठ, रहीम के दोहे। रहीम के दोहों का संकलन रहीम दोहावली में मिलता है। उन्होंने भक्ति, नीति एवं श्रृंगार सभी विषयों पर दोहे लिखे हैं। पाठ में दिए गए उनके नीति संबंधी दोहे हमारे जीवन का उचित मार्गदर्शन करते हैं। चलिए अब हम इन दोहों को पढ़ते हैं और इनका अर्थ समझते हैं। जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। इस दोहे में रहीम दास जी कहते हैं, जो व्यक्ति उत्तम प्रकृति मतलब अच्छे स्वभाव के होते हैं, उन पर बुरी संगति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जिस प्रकार चंदन के पेड़ पर सांप लिपटे रहते हैं, फिर भी वह ना तो अपनी शीतलता को छोड़ता है और ना ही विषैला होता है। ठीक है। दूसरा दोहा है, कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे कसे ते सांचे मीत। इस दोहे में रहीम दास जी कहते हैं कि जब आपके पास धन दौलत होती है तब आपके बहुत सारे मित्र और रिश्तेदार होते हैं, परंतु जब विपत्ति मतलब मुसीबत आने पर सच्चे मित्र की पहचान होती है, क्योंकि सच्चे मित्र ही मुसीबत में काम आते हैं। दोनों रहीमन एक से जबलो बोलत नाही, जान परत है काक पिक ऋतु बसंत के माही। इस दोहे में रहीम दास जी कौवे और कोयल का उदाहरण देकर यह समझाना चाहते हैं कि अच्छे और बुरे इंसान की पहचान उनकी वाणी से होती है। जिस प्रकार बसंत ऋतु आने पर कौवा और कोयल में अंतर पता चलता है, उसी प्रकार मनुष्य की वाणी से उसके स्वभाव का पता चलता है। जो गरीब पर हित करे ते रहीम बड़ लोग, कहाँ सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जोग। इस दोहे के माध्यम से रहीम दास जी कहते हैं कि वास्तव में वही लोग बड़े होते हैं जो गरीबों का हित करते हैं। कृष्ण ने सुदामा से मित्रता निभाकर समाज को सच्ची मित्रता का संदेश दिया है और बताया है कि मित्र का सुख दुख दोनों स्थिति में साथ देना चाहिए।
खीरा सिर ते काटिए, मलियत नमक लगाए, रहीमन करुए मुखन को, चहियत इहे सजाए। रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार खीरे का मुख कड़वा होने के कारण उसे काट दिया जाता है, उसी प्रकार कड़वा बोलने वालों को उसकी सज़ा मिलती है। कदली सीप भुजंग मुख, स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगति बैठिए तैसोई फल दीन। इस दोहे के माध्यम से रहीम दास जी यह बताना चाहते हैं कि स्वाति नक्षत्र में बारिश की एक बूंद यदि केले के पत्ते पर गिरती है तो वह कपूर बन जाती है। यही बूंद जब सीप में गिरती है तो मोती बन जाती है और जब यह सांप के मुंह में गिरती है तो विष बन जाती है। इसी प्रकार संगति का हमारे ऊपर बहुत प्रभाव पड़ता है। हम जैसी संगति में रहते हैं हमारा जीवन भी वैसा ही बन बन जाता है। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तरवारी। इस दोहे में रहीम दास जी ने छोटी से छोटी वस्तु के महत्व को समझाते हुए कहा है कि एक बड़ी वस्तु के सामने छोटी वस्तु भी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि जहाँ छोटी सी सुई काम आ सकती है वहाँ पर बड़ी से बड़ी तलवार कोई काम नहीं आती। अर्थात सुई का काम सुई कर सकती है और तलवार का काम तलवार। उसी तरह हर वस्तु का अपना महत्व होता है। ठीक है, तो ये थे हमारे रहीम के दोहे, इन्हें आप याद करेंगे। आज हम पाठ 8 के साथ पाठ 9 भी पढ़ेंगे और उसकी एक्सरसाइज भी कंप्लीट करेंगे। ठीक है, थैंक यू.